नमस्कार साथियों, हरियाणा सरकार द्वारा हरियाणा के अलग अलग क्षेत्रों में लैंड पूलिंग स्कीम के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें हरियाणा के लगभग 12 से 15 जिलों के अंदर हरियाणा सरकार ने time to time land pooling scheme के लिए आवेदन मांगने का कार्य किया है। ये आवेदन मुख्य तौर पर देखें तो आईएमटीज के विस्तार के लिए ही मांगे जा रहे हैं, जिनमें आईएमटी अंबाला, आईएमटी मानेसर और अलग अलग आईएमटी के विस्तार के लिए सरकार द्वारा आवेदन मांगे गए हैं। हरियाणा सरकार द्वारा पिछले दिनों हरियाणा के Kharkhoda में भी 5800 एकड़ जमीन के लिए लैंड पूलिंग स्कीम के तहत आवेदन मांगने का कार्य किया गया था। यह आवेदन बहादुरगढ़ और Kharkhoda के कुछ गांव की जमीन पर थे, जिनमें कुल 11 गांव को इस रकबे में शामिल करने का कार्य किया गया था, जिनमें गांव बरोड़ा, गांव किडोली, गांव प्रहलादपुर, गांव पाई, गांव सोहटी, गांव जसोर खेड़ी, गांव लडरावन, गांव कानौंदा, गांव खेड़ी जसोर, गांव कुलासी और गांव नीलोठी के रकबे को शामिल करने का कार्य किया गया था। हरियाणा सरकार द्वारा पहले Kharkhoda क्षेत्र में आज से लगभग कई वर्ष पहले आईएमटी Kharkhoda फेज टू का जो नाम है उसे जटोला के रकबे में दिखाने का कार्य किया गया था, जिसमें थाना कला, थाना खुर्द और जटोला गांव का रकबा शामिल था। लेकिन सरकार ने कुछ कारण रहे जिनमें महंगी जमीन या वहां पर जमीन लेने में कठिनाई को देखते हुए सरकार ने आईएमटी फेज वन के बैक साइड के एरिया में आईएमटी के फेज टू के अट्ठावन सौ एकड़ के एरिया को मंजूरी देने का काम किया, जिसको लेकर सरकार का गजट नोटिफिकेशन जारी करने का काम किया गया। लेकिन यहाँ पर जो आवेदन की प्रक्रिया थी वो लगातार जो की तो फंसी हुई है। यहाँ पर किसान आवेदन ना के बराबर कर रहे हैं और जो कर रहे हैं वो यहाँ से बाहर रहने वाले व्यक्ति हैं जो ज़्यादातर यहाँ पर आवेदन कर रहे हैं, जिनसे हमारी बात भी हो चुकी है। सरकार द्वारा ये आवेदन 19 जनवरी 2024 तक की लास्ट डेट यहाँ पर सबमिट करने की रखी गई है। इसके बाद सरकार अपना रुख स्पष्ट करने का भी कार्य कर सकती है। इस भूमि की प्रक्रिया में यानी कि लैंड पूलिंग स्कीम के तहत जो जमीन लेने की प्रक्रिया है, यहाँ पर किसान काफ़ी बड़ी संख्या में भ्रमित नजर आ रहे हैं। HSIIDC के तरफ से मांगे गए इन आवेदनों में किसानों के अंदर नाराजगी भी साफ तौर पर देखी जा सकती है, क्योंकि जब आप यहाँ पर भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया में भाग लेते हैं तब आपके सामने रजिस्ट्रेशन के पोर्टल पर दो ऑप्शन शो होते हैं। पहला ऑप्शन आपके समक्ष आता है कि आप जमीन बेचना चाहते हैं। आप जमीन बेचना चाहते हैं तो वहां पर आपको कितना मुआवजा मिलेगा, प्रति जो गज का रेट होगा, प्रति एकड़ का जो रेट होगा वो क्या रेट होगा, क्या गांव के अलग-अलग गांव के रकबे में अलग-अलग प्रकार का रेट होगा। इस प्रकार के कंफ्यूजन किसानों को भ्रमित करने का कार्य कर रहे हैं। इसके कारण भी ज़्यादातर किसान लैंड पूलिंग स्कीम 2022 के तहत Kharkhoda क्षेत्र में आईएमटी विस्तार के लिए मांगी गई 5800 एकड़ जमीन में विस्तार नहीं कर, में भाग नहीं ले रहे हैं और ज़्यादातर किसान पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने से बच रहे हैं। नंबर दो पॉइंट, लैंड पूलिंग स्कीम। जब लैंड पूलिंग स्कीम के लिए भी यहाँ पर आवेदन का दूसरा जो ऑप्शन आता है, जिसमें आप सरकार के साथ एक तौर पर साझेदार बन जाते हैं। आपकी ज़मीन सरकार लेती है और प्रति वर्ष आपको एक लाख के आसपास प्रति एक एकड़ के हिसाब से पैसे देने का कार्य करती है। तीन वर्ष तक सेम प्रक्रिया चलेगी, सरकार डेवलप कर लेती है तो वहां पर जो प्लॉट्स बनाए जाएंगे उन प्लॉट्स में से आपको एक प्लॉट देने का कार्य किया जाएगा। यही लैंड पूलिंग स्कीम का एक सबसे महन अहम किरदार है। यहाँ पर आपको पहले बताया गया कि लगभग 800 स्क्वायर मीटर से लेकर के 1600 स्क्वायर मीटर का प्लॉट दिया जाएगा, जो लगभग 5000 एकड़ गज के आसपास जमीन जो होती है, लगभग 4950 के आसपास जो जमीन होगी उसमें से। लेकिन सरकार का दावा है कि हम आपकी ज़मीन को डेवलप कर रहे हैं, एक एग्रीकल्चर लैंड से आपकी ज़मीन को इंडस्ट्रियल लैंड लैंड में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो इसके लिए आप अगर साझेदार बनते हैं तो आपकी ज़मीन को डेवलप करके वहाँ पर आपको एक प्लॉट, जो कि एक इंडस्ट्रियल प्लॉट होगा, आपको अलॉट करने का कार्य किया जाएगा। अगर मान लीजिए आज आपकी ज़मीन की कीमत एक करोड़ है और इंडस्ट्रियल प्लॉट सरकार तीन साल के अंदर अगर डेवलप कर देती है तो आपकी जो प्लॉट होगा वो आपका एक करोड़ से ज़्यादा कीमत का होगा। इस प्रकार सरकार लैंड पूलिंग स्कीम के तहत कार्य करने का काम करती है। यहाँ पर आपको किसी प्रकार का मुआवजा नहीं दिया जाएगा। हाँ, जब तक सरकार डेवलप नहीं कर पाती आपको प्रतिवर्ष के हिसाब से मुआवजा दिया जाएगा। तीन वर्ष के बाद एक लाख बीस हजार हो जाएगा और चौथे और पांचवें वर्ष के बाद ये स्कीम का एंड की तरफ बढ़ जाती है, उसके बाद आपको मुआवजा नहीं दिया जाएगा। आप चाहेंगे तो एक साल और बढ़वा सकते हैं। इस प्रकार सरकार लैंड पूलिंग स्कीम 2022 के तहत कार्य कर रही है। लेकिन यहां पर किसानों को फिर से भ्रम है। किसान सोच रहे हैं कि उन्हें प्लॉट कितना मिलेगा, क्या पता 1600 स्क्वायर मीटर बोल के सरकार जब ये पूरी स्कीम पूरी हो जाती है क्या पता 400 से 500 स्क्वायर मीटर का प्लॉट दे दे। तो किसान काफ़ी कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं कि उस प्लॉट का क्या करेंगे। इस प्रकार भी दोनों तरफ से भ्रम किसानों के मन में पैदा हो रहा है। और जो जो 19 जनवरी चौबीस आगे आती जा रही है। किसान सोच रहे हैं क्या पता इसके बाद सरकार की निष्पक्षता साफ हो और किसानों को पता लग पाए कि लैंड पूलिंग स्कीम में उन्हें फायदा रहेगा या नहीं रहेगा। इस प्रकार कुछ दिल्ली से सीमा से सटे किसान भी हैं। दिल्ली के किसान बता रहे हैं कि लैंड पूलिंग स्कीम उनके लिए फ़ायदेमंद नहीं रही है और कुछ किसान ये भी बता रहे हैं कि लैंड पूलिंग स्कीम में लंबे समय से उनकी ज़मीन फंसी हुई है, वो कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं, ना तो ज़मीन बो पा रहे हैं, ना ज़मीन का अच्छा अच्छा जो पैसा है वो उन्हें मिल पा रहा है। तो वे इस स्कीम को एक नुकसानदायक स्कीम के रूप में भी दिखाने का कार्य कर रहे हैं। इस प्रकार Kharkhoda क्षेत्र के जो 11 गांव हैं, उन 11 गांव के किसानों के अंदर बड़ा भ्रम पैदा हो गया है और वे लगातार कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं। सरकार को एक रुख स्पष्ट करना चाहिए कि कितने स्क्वायर गज का प्लॉट मिलेगा, अगर ज़मीन वे बेचना चाहते हैं तो क्या उन्हें ज़मीन का रेट मिलेगा। उसके बाद ही किसान ज़्यादातर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में हिस्सा लेने को तैयार होंगे। हमारे पास भी कई किसानों की रिक्वेस्ट और मैसेज आए थे कि एक वीडियो आप इस टॉपिक पर बनाकर बताएं कि किसान क्या करें। और एक खास पॉइंट और रहता है कि जो व्यक्ति जो ज़मीन बेचना चाहते हैं, पहला तो उनका हो गया, वे बेचना चाहते हैं, साफ रुख है कि ज़मीन के पैसे उनको चाहिए। दूसरा आ जाता है कि जो किसान है, हम लैंड पूलिंग स्कीम में आवेदन करना चाहते हैं कि मान लीजिए आप अपनी, हम अपनी ज़मीन दे देंगे, सरकार को बोलेंगे कि सरकार उसको डेवलप करके उन्हें प्लॉट दे दे। दोनों रुख स्पष्ट हो गए। एक तीसरे प्रकार के व्यक्ति भी हैं जो ज़मीन बेचना भी नहीं चाहते और ज़मीन में जो इन्वेस्टमेंट है, यानी कि जो सरकार उन्हें प्लॉट देगी ज़मीन के बदले, वो भी नहीं लेना चाहते। तो उन लोगों का क्या होगा, इसको लेकर भी कई कंफ्यूजन लोगों के मन में लंबे समय से देखने को मिल रहे हैं। तीसरे वाला जो पॉइंट है उसको लेकर कुछ किसान कोर्ट के दरवाजे तक भी जाने का कार्य करने वाले हैं, जिसको लेकर एक पाँच से छः किसान हमसे भी मिले थे। उन्होंने कहा था कि सरकार की निष्पक्षता अगर ठीक रहती है तो ठीक है, नहीं तो हम न तो ज़मीन बेचना चाहते हैं, न हम लैंड पूलिंग स्कीम में आवेदन करना चाहते हैं, हम अपनी ज़मीन को बचा कर रखना चाहते हैं। इसके लिए अगर हमने चाहा तो कि हमें कोर्ट के दरवाजे भी खटखटा सकते हैं। ये कुछ किसानों का कहना था। इस प्रकार ये देखने का विषय रहेगा, क्या सरकार लैंड पूलिंग स्कीम या इस प्रकार की भूमि अधिग्रहण स्कीम से पीछे हाथ खींच लेगी, या सरकार एक अच्छे रकबे में 5,800 एकड़ जमीन के बदले किसानों को अच्छा खासा मुआवजा दे पाएगी, और प्लॉट अगर देगी तो प्लॉट कितने वर्ग गज का होगा, वर्ग स्क्वायर मीटर का होगा, ये स्पष्टवादिता के बाद ही ज़्यादातर किसान लैंड पूलिंग स्कीम में आवेदन के बारे में सोचने वाले हैं। आपको यह वीडियो कैसी लगी, वीडियो के माध्यम से कमेंट के माध्यम से हमें बताने का कार्य जरूर करें, और सरकार की लैंड पूलिंग स्कीम के बारे में आपके क्या विचार हैं वो भी कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करके हमें बताने का कार्य जरूर करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ हम नई अपडेट और वीडियो आपके समक्ष लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।